तो हम लोग जैसा कि पिछले वीडियो में देखे थे विलयन में महत्वपूर्ण टॉपिक जो कुछ थे, परासरण दाब, परासरण, विसरण। अब इसमें अत्यंत महत्वपूर्ण विलयन का भाग है जिसे कहा जाता है ये क्वथनांक का उन्नयन। हम लोग क्वथनांक का उन्नयन ये विलयन का अत्यंत ही महत्वपूर्ण भाग है, जो एकदम सरल भाषा में हम लोग देखेंगे कि क्वथनांक का उन्नयन क्या है। एकदम निचले स्तर से इसका अध्ययन करेंगे। क्वथनांक क्या है तो देखो, उन्नयन मतलब होता है, उन्नयन का अर्थ है ऊंचा या बढ़ना या अधिक होना, और या उच्च कह सकते हैं, सीधे सीधे उच्च होना। या क्वथनांक जो होता है उबलने का, द्रव के उबलने का ताप, द्रव के उबलने के ताप को हम क्वथनांक कहते हैं। तो सामान्य स्थिति में क्वथनांक हम देखते हैं, कोई द्रव जिस ताप पर उबलने लगता है वह ताप उसका क्वथनांक कहा जाता है। कोई द्रव जिस ताप पर उबलता है वह ताप उसका boiling point या क्वथनांक कहा जाता है। यहाँ पे थोड़ा सा परिभाषा बदलता है, उसके यहाँ पे ताप के आधार पर देखा जाता है पूर्णतः, और यहाँ पे देखेंगे वाष्प दाब के आधार पर। जब किसी द्रव का वाष्प दाब जो होता है जहाँ पे है या उसके वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो वह द्रव उबलने लगता है, और जिस ताप पर द्रव उबलने लगता है वह ताप उसका क्वथनांक कहा जाता है। ठीक, क्वथनांक क्या है? किसी द्रव के उबलने वाला ताप का मान, और क्वथनांक जो होगा वो वाष्प दाब के आधार पर देखेंगे। वाष्प दाब जो होगा वो क्या होगा? किसी द्रव का वाष्प दाब जब वायुमंडलीय दाब कितना होता है? एक वायुमंडल या 76 cm या 760 mm। वायुमंडलीय दाब जो होता है, वायुमंडलीय दाब को कहते हैं एक वायुमंडल, एक वायुमंडल या 76 cm या 760 mm। मतलब जब किसी द्रव का दाब इस दाब तक पहुंच जाता है तो वह उबलने लगता है, और जब उबलने लगता है तो उसी को कहते हैं क्वथनांक।
अब ये तो हो गया क्वथनांक। अब इसमें सामान्य परिभाषा में देखेंगे तो क्वथनांक हो गया, क्वथनांक उन्नयन। क्वथनांक मतलब द्रव के उबलने वाला ताप, उन्नयन मतलब अधिक होना। तो विलयन व विलायक के क्वथनांकों का अंतर क्वथनांक का उन्नयन कहलाता है। ये सीधा सीधा परिभाषा हो जाता है। लेकिन अब इसमें थोड़ा सा पहले देखते हैं ये होता कैसे है। जैसे क्वथनांक का उन्नयन है तो ये क्वथनांक हो गया, क्वथनांक का पॉइंट समझ में आया। किसी द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो उसको कहते हैं वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है, तो वह ताप उसका, उस द्रव का क्वथनांक कहा जाएगा। अब जब किसी विलायक में, किसी भी विलायक में और विलयन जब बनता है तो दो पदार्थ होता है, विलायक और विलेय पदार्थ मिलता है तो विलयन बनता है। तो विलायक में कोई अवाष्पशील विलेय पदार्थ मिलता है, अवाष्पशील विलेय पदार्थ मिलता है तो विलयन बनता है। क्या बनता है? विलयन बनता है। तो जब किसी विलायक में कोई अवाष्पशील पदार्थ मिलाते हैं तो उसका वाष्प दाब जो होता है कम हो जाता है, वाष्प दाब। अब इसका वाष्प दाब जो होगा, वाष्प दाब इसका कम होगा, है, इसका अधिक होगा ना, इसका अधिक होगा और इसका वाष्प दाब होगा, वाष्प दाब कम होगा। ठीक, मतलब जब किसी विलायक में कोई अवाष्पशील पदार्थ को मिलाते हैं तो उसका वाष्प दाब कम हो जाता है, अर्थात वाष्प दाब अवनमन होता है, या विलयन का वाष्प दाब जो होता है विलायक की वाष्प दाब की अपेक्षा कम होता है, जिसके फलस्वरूप क्वथनांक बढ़ जाता है। या अब इसका क्वथनांक देखेंगे, इन दोनों में तुलना करेंगे तो क्वथनांक जो होगा, क्वथनांक कम होगा और ये इसका क्वथनांक अधिक होगा। ठीक, इसका क्वथनांक मतलब विलयन का वाष्प दाब कम होगा तो क्वथनांक अधिक हो गया। अब विलयन और विलायक के क्वथनांक का जो अंतर होता है उसी को कहते हैं क्वथनांक का उन्नयन। मतलब क्वथनांक देखा गया, किसी द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए तो वह उबलने लगता है और जिस ताप पर उबलता है वह ताप उसका क्वथनांक होगा, ये अलग हो गया। अब उसके बाद जब किसी विलायक में कोई विलेय पदार्थ, कोई अवाष्पशील विलेय पदार्थ को मिलाते हैं तो अवाष्पशील विलेय पदार्थ को मिलाते हैं तो विलयन बनता है और विलयन का वाष्प दाब विलायक की वाष्प दाब की अपेक्षा कम हो जाता है, अर्थात वाष्प दाब अवनमन होता है और वाष्प दाब अवनमन के कारण क्वथनांक जो होता है बढ़ जाता है या विलयन का क्वथनांक बढ़ जाता है। विलयन और विलायक के क्वथनांकों का जो अंतर होता है उसी को क्वथनांक का उन्नयन हम लोग यहाँ पे कहते हैं। सीधे यहाँ पे सीधे दिखाया गया है विलयन व विलायक के क्वथनांकों का अंतर डेल्टा TB, B जो है बॉइलिंग पॉइंट को इंडिकेट कर रहा है, तो क्वथनांक का उन्नयन कहलाता है, जो ये पहले से आपको दिखाया गया है। क्वथनांक का उन्नयन बराबर डेल्टा TB बराबर विलयन का क्वथनांक माइनस विलायक का क्वथनांक, इसको टी माना गया है, मतलब मान लेंगे कि क्वथनांक का उन्नयन डेल्टा TB है और विलयन का क्वथनांक कैपिटल टी, विलायक का क्वथनांक T0 है, तो डेल्टा TB बराबर टी माइनस T0 होगा। अब किसी द्रव का अगर ताप बढ़ाते हैं उसका वाष्प दाब जो होता है बढ़ता है, मतलब वाष्प दाब बढ़ेगा, ठीक, बढ़ते बढ़ते एक समय ऐसा आएगा वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाएगा तो वह उबलने लगता है और वही ताप उसका क्वथनांक कहा जाएगा। किसी द्रव का ताप बढ़ाने पर उसका वाष्प दाब बढ़ता है। जब द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो वह द्रव उबलने लगता है, तो वह ताप जो है, अब उस कंडीशन में जो ताप होगा वह क्वथनांक कहा जाएगा। विलयन का वक्र विलयन के विलायक, देखो वक्र एक खींचा गया है विलयन और विलायक का, तो ये विलायक के लिए है और ये विलायक का वक्र है और बी विलयन का है, और इसमें विलयन का वक्र हमेशा विलायक के वक्र से नीचे रहेगा। उसका कारण है कि जब भी विलायक में हम कोई पदार्थ मिला देंगे तो उस अवस्था में उसका वाष्पदाब कम हो जाएगा, तो वाष्पदाब कम होने के कारण विलायक का वक्र हमेशा ऊपर रहेगा और विलयन का वक्र हमेशा नीचे रहेगा। अब इसका ताप इधर ताप प्रदर्शित कर रहा है, ऊपर वाष्पदाब, जब जो जो हम ताप बढ़ाएंगे तो ये वाष्पदाब बढ़ेगा और वाष्पदाब बढ़ते बढ़ते ये इसका वायुमंडलीय दाब को प्रदर्शित किया गया। ये विलायक का वाष्पदाब, ये वायुमंडलीय, ये विलायक का वाष्पदाब है, ये वायुमंडलीय दाब को प्रदर्शित कर रहा है। तो प्रारंभ में जब ये ताप बढ़ाते हैं तो वाष्पदाब बढ़ता है, तो वाष्पदाब बढ़ते बढ़ते एक समय उसका वायुमंडलीय दाब के बराबर उसका दाब आ जाता है। तो जिस ताप पर, अब यहाँ विलायक का वाष्पदाब हो गया, ये विलायक का जब इसको गर्म कर रहे हैं तो विलायक को वाष्पदाब वायुमंडलीय वाष्पदाब के बराबर हो गया, तो इस पर कुछ ताप होगा, वह ताप इस विलायक का क्वथनांक कहलाएगा। इस ताप पर वह विलायक उबलने लगेगा। वही विलयन के लिए है तो ये क्वथनांक का लाइन वायुमंडलीय दाब का लाइन है, तो वायुमंडलीय दाब जब इसको गर्म किया जा रहा है तो ये वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जा रहा है, तब यह इस पर उबलेगा और उबलेगा तो इसको विलयन का क्वथनांक कहेंगे। अब इसका मतलब विलयन और विलायक का क्वथनांक का जो अंतर है उसी को हम लोग कहेंगे क्वथनांक का ऐसे रहेगा, क्वथनांक का उन्नयन, जिसमें विलयन का क्वथनांक को T, विलायक के क्वथनांक को T0 से प्रदर्शित किया गया है, उसमें यही दिखाया गया है। विलयन का वक्र विलायक के नीचे रहता है क्योंकि विलयन का वाष्प दाब विलायक के वाष्प दाब से कम होगा। विलायक व विलयन का वाष्प दाब क्रमशः T0 और T पर, मतलब T0 व T पर वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है। तो ताप T0 व T विलायक व विलयन के का क्वथनांक, विलयन का क्वथनांक है। अब T minus T0 जो होता है बराबर डेल्टा T क्वथनांक का उन्नयन कहा जाता है। ये इस प्रकार है। तो इसमें देखें विलयन और विलायक के क्वथनांक का अंतर, क्वथनांकों का अंतर जो होगा क्वथनांक का उन्नयन कहलाता है। क्वथनांक का उन्नयन डेल्टा T भी विलयन के क्वथनांक T और विलायक के क्वथनांक T0 का डिफरेंस होता है। इसमें ताप बढ़ाने पर वाष्प दाब बढ़ेगा, वाष्प दाब बढ़ते बढ़ते एक समय ऐसा आएगा कि वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाएगा। वायुमंडलीय के दाब के बराबर जब हो गया तो उसको ताप पर वह उबलने लगेगा, वही ताप उसका क्वथनांक होगा। तो एक वक्र के रूप में इसको प्रदर्शित किया गया है, जिस वक्र में ये विलायक है, विलयन है। विलायक का वक्र हमेशा ऊपर रहेगा, विलयन का नीचे रहेगा, क्योंकि वाष्प दाब हमेशा विलयन का कम होगा। ये वायुमंडलीय दाब की लाइन है। जब ताप को बढ़ाएंगे तो वाष्प दाब बढ़ेगा, वाष्प दाब बढ़ते बढ़ते एक समय ऐसा आएगा कि वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाएगा। जब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाएगा तो विलयन और विलायक दोनों उबलने लगेंगे। तो ये विलायक के लिए पॉइंट है और ये विलयन का है। या यहाँ पे कोई पॉइंट दिया जा सकता है कि ये पॉइंट है, तो यहाँ पे T और T0 से प्रदर्शित किया गया। तो इन दोनों का जो डिफरेंस होगा, मतलब T0 और T पर विलायक व विलयन जो होता है, ताप बढ़ाने पर वह वायुमंडलीय दाब के बराबर हो गए तो वह उबलने लगा। अब वह उबल रहा है तो उस अवस्था में अब इसको हम क्या कहेंगे कि इन दोनों का डिफरेंस कर देंगे तो वही क्वथनांक का उन्नयन कहा जाएगा। क्वथनांक के निकट क्षेत्र में जो फिगर बना था उसमें क्षेत्र में तनुल बैरलों के वाष्प दाब में A और B लगभग समांतर रेखा पे होती थी। तो डेल्टा TB समानुपात होगा या क्वथनांक का उन्नयन जो होगा वो समानुपात होगा वाष्प दाब अवनमन के। क्वथनांक का उन्नयन डेल्टा TB वाष्प दाब अवनमन P0 PS के समानुपाती होता है। ये राउल्ट के नियम के आधार पर हो सकता है होगा। और डेल्टा TB equal to वाष्प दाब अवनमन नहीं, डेल्टा TB समानुपात होगा वाष्प दाब अवनमन समानुपात विलेय का मूल प्रभाव। या हम इसको वाष्प दाब वाष्प दाब अवनमन ये नहीं, सॉरी, ये क्वथनांक का उन्नयन है ना, क्वथनांक का उन्नयन समानुपात होगा वाष्प दाब अवनमन। यहाँ पे क्वथनांक का उन्नयन समानुपात वाष्प दाब अवनमन समानुपात विलेय का मूल प्रभाव होगा, और यहाँ पे क्वथनांक का उन्नयन समानुपात सीधे मूल प्रभाव रख सकते हैं। तो वाष्प दाब अवनमन की तरह क्वथनांक का उन्नयन भी अणु संख्या गुण है, कह सकते हैं। अब यहाँ पे क्वथनांक का उन्नयन डेल्टा TB समानुपात मोललता होता है, मतलब मोललता या क्वथनांक का उन्नयन बराबर मोलल उन्नयन ए है मोलल उन्नयन स्थिरांक, और यम हो जाएगा मोललता। तो क्वथनांक का उन्नयन बराबर मोलल उन्नयन स्थिरांक गुणे मोललता होता है। और क्वथनांक का उन्नयन व अणुभार में जो संबंध है यम बराबर 1000 गुणे KB into W small W बटे delta TB into capital W। जो ये है पदार्थ का अणुभार होगा, ये मूल विलायक का मोलल उन्नयन स्थिरांक हो जाएगा, ये विलेय पदार्थ का भार ग्राम में है और ये विलायक का भार ग्राम में है, और ये हो गया क्वथनांक का उन्नयन। इसमें क्वथनांक का उन्नयन से ही संबंधित ही है मोलल उन्नयन स्थिरांक। 1 किलोग्राम विलायक है, उस विलायक में किसी वैद्युत अनअपघट्य पदार्थ का 1 मोल डाल दिया जाता है, तो जो क्वथनांक का उन्नयन होता है या जो क्वथनांक में वृद्धि होती है उसका वह मोलल उन्नयन स्थिरांक कहा जाता है। मतलब 1 किलोग्राम विलायक है जिसमें वैद्युत अनअपघट्य पदार्थ का 1 मोल मिलाने पर उसके क्वथनांक में जो वृद्धि होती है, विलयन के क्वथनांक में विलायक की अपेक्षा जो वृद्धि होती है वह मान उस विलायक का क्वथनांक मोलल उन्नयन स्थिरांक कहा जाता है। और उसी से संबंधित एक परिभाषा और है ग्राम अणुक। ग्राम अणुक में ये 100 ग्राम विलायक में, 100 ग्राम विलायक में वैद्युत अनअपघट्य पदार्थ का 1 मोल मिलाने पर क्वथनांक में जो उन्नयन होता है वह ग्राम अणुक उन्नयन स्थिरांक कहलाता है। क्या कहलाता है? ग्राम अणुक उन्नयन स्थिरांक कहलाता है। तो ये दोनों परिभाषा लगभग बस इतने का ही अंतर है परिभाषा में। जैसे 1 2 विलयन हो जिसमें यह 1 kg है और इसमें 100 ग्राम है, इसमें 1 मोल इसमें भी पड़ रहा है, 1 मोल इसमें भी हो रहा है, 1 मोल विलेय पदार्थ का वैद्युत अनपघट्य पदार्थ का 1 मोल डाल रहे हो तो इसमें क्वथनांक का उन्नयन, जो क्वथनांक का उन्नयन, दोनों में जो क्वथनांक का उन्नयन होगा उसको यहाँ पे 1 लीटर वाले में ये मोलल उन्नयन स्थिरांक कहा जाएगा, मोलल उन्नयन स्थिरांक कहलाएगा, और ये हो जाएगा ग्राम अणु का उन्नयन स्थिरांक। ठीक, तो मोलल उन्नयन स्थिरांक 1 किलोग्राम या 1000 ग्राम विलायक में वैद्युत अनअपघट्य पदार्थ का 1 मोल, मतलब 1 मोल वैद्युत अनअपघट्य विलेय पदार्थ को मिलाते हैं तो उसमें जो क्वथनांक का उन्नयन होता है, क्वथनांक में विलायक की अपेक्षा विलयन में जो वृद्धि होती है वह उसका मोलल उन्नयन स्थिरांक कहा जाता है। और अगर यही विलयन हम 100 ग्राम में कर दें, 100 ग्राम में कर दोगे तो 100 ग्राम विलयन में वैद्युत अनअपघट्य पदार्थ का 1 मोल मिलाने पर क्वथनांक में जो वृद्धि होती है या उन्नयन होता है उसे ग्राम अणुक उन्नयन स्थिरांक कहेंगे। तो ये दोनों एक ही है, बस थोड़ा सा इसमें परिभाषा के आधार पर बहुत थोड़ा सा अंतर होता है। हिमांक का अवनमन देखना है। जैसे हम लोग क्वथनांक का उन्नयन देखे थे, ठीक उसी प्रकार उसमें हिमांक का अवनमन है। उन्नयन मतलब ऊंचा होना या उच्च होना या अधिक होना या बढ़ जाना होगा, और अवनमन का मतलब कम होना या निम्न होना या घटना। या इसमें अवनमन का अर्थ पहले देख ले, एक कम होना, कम होगा। हिमांक मतलब होता है जमना। ठीक, तो इसमें परिभाषा के आधार पर देखा जाएगा तो छोटा सा परिभाषा है इसका कि विलायक व विलयन के हिमांकों का अंतर हिमांक का अवनमन कहा जाता है। एक लाइन का परिभाषा है, लेकिन इसको समझने के लिए हमें और पीछे कुछ परिभाषाओं को देखना पड़ेगा। जैसे हिमांक क्या होता है, हिमांक का संबंध वाष्पदाब से क्या है। वाष्पदाब जैसा कि हम लोग पीछे देखें, जैसे अवनमन तो हो गया कम होना, नीचा होना या घटना, लेकिन हिमांक क्या है। हिमांक हम लोग सामान्य परिभाषा देखते हैं, वह ताप जिस पर कोई पदार्थ या कोई द्रव ठोस में बदलने लगे या जमने लगे तो वह ताप उसका हिमांक कहा जाता है। लेकिन यहाँ पे अब उसी को परिभाषा लगभग वही है, थोड़ा सा बदल जाता है, वाष्प दाब के आधार पे देखते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे कि किसकी द्रव का जब वाष्प दाब उसके ठोस अवस्था के वाष्प दाब के बराबर हो जाता है तो वह द्रव जो होता है जमने लगता है, और जिस ताप पर द्रव जमने लगता है वह ताप उस द्रव का क्वथनांक हिमांक कहा जाता है। सॉरी, क्वथनांक नहीं, हिमांक कहा जाता है। मतलब कि ठोस अवस्था में मतलब हिमांक क्या है? किसी भी द्रव का जिस ताप पर जमे या ठोस में हो जाए, ठोस में बदल जाए, तो वह हिमांक कहा जाता है। ताप, उस ताप को हिमांक कहोगे। लेकिन वाष्प दाब के आधार पर परिभाषा देखते हैं तो वाष्प दाब में किसी द्रव का वाष्प दाब जब ठोस उसके ठोस के उसके जब किसी द्रव का वाष्प दाब उसके ठोस के वाष्प दाब के बराबर होता है या बराबर हो जाता है तो वह जमने लगता है। जिस ताप पर वह जमने लगे द्रव, वह ताप उसका हिमांक कहा जाता है। ठीक। अब विलयन और विलायक का, जैसे पीछे हम लोग देखे थे किसी विलायक में कोई अवाष्पशील पदार्थ या अवाष्पशील पदार्थ को मिला देते हैं तो उसका वाष्प दाब घट जाता है। तो मतलब दोनों मिल गया तो विलयन हो गया, तो विलयन का वाष्प दाब घट गया तो विलायक का वाष्प दाब अधिक हो गया, विलयन का कम हो गया, तो वाष्प दाब अवनमन हुआ। और वाष्प दाब अवनमन के कारण हिमांक जो है क्वथनांक में वृद्धि हो रही थी लेकिन हिमांक में कमी हो जाएगी। तो विलयन का हिमांक और विलायक के हिमांक की अपेक्षा विलयन का हिमांक जो है विलायक की अपेक्षा कम हो जाता है। तो विलायक और विलयन के हिमांक का अंतर जो होता है उसी को कहते हैं हिमांक का अवनमन। जैसे हम लोग विलयन ले लें, विलयन क्या विलायक हो गया, इसमें विलेय पदार्थ मिलाए, विलेय मिलाए तो हो गया विलयन। क्या हो गया? विलयन हो गया। ये अवाष्पशील, जब कोई अवाष्पशील है, अवाष्पशील पदार्थ है, इसका वाष्प दाब अधिक होगा और इसका वाष्प दाब कम होगा, तो इसमें वाष्प दाब अवनमन होगा। तो मतलब विलायक और विलयन के वाष्प दाब का अंतर जो होता है वाष्प दाब अवनमन कहलाता है। वाष्प दाब अवनमन के कारण विलयन का हिमांक जो है कम हो जाएगा, तो इसका हिमांक जो होगा, हिमांक अधिक होगा और इसका हिमांक जो होगा कम होगा। ये केवल तुलना अधिक कम इससे है, विलयन और विलायक से है। तो विलायक का हिमांक और विलयन के हिमांक का अंतर ही हिमांक का अवनमन कहा जाएगा। इसमें क्या करेंगे, विलायक व विलयन के हिमांकों का अंतर हिमांक का अवनमन कहलाता है। तो किसी विलायक में कोई अवाष्पशील विलेय पदार्थ को मिलाते हैं, सामान्यतः हम लोग देखते हैं विलयन दो पदार्थों से मिलकर बना होता है, विलेय और विलायक से। तो किसी विलायक में कोई अवाष्पशील पदार्थ को मिलाते हैं तो विलयन बन जाता है। विलयन का वाष्पदाब विलायक की अपेक्षा कम हो जाता है, जिसे वाष्पदाब अवनमन कहते हैं। और वाष्पदाब अवनमन के कारण हिमांक जो है घट जाता है या कम हो जाता है। अर्थात विलयन का हिमांक कम होता है, विलायक का हिमांक अधिक होता है। तो विलायक और विलयन के हिमांकों का अंतर जो होता है हिमांक का अवनमन कहा जाता है। ठीक, तो विलायक व विलयन के हिमांक का अंतर हिमांक का अवनमन कहा जाता है। यही है इसमें दोनों, जिससे हिमांक का अवनमन, हिमांक का अवनमन डेल्टा टीबी से, बी है boiling-point है, बी जो है यहाँ पे बॉइलिंग, बी नहीं एफ होगा, सॉरी एफ रहेगा, बी नहीं रहेगा, freezing point होगा ना। हाँ, ये एफ जो है freezing point होगा, freezing point हो गया, तो यह freezing point हो गया। तो हिमांक का अवनमन डेल्टा टीबी बराबर विलायक का हिमांक माइनस विलयन का हिमांक। किसी द्रव का ताप घटाने पर वाष्पदाब घटता है। वाष्पदाब घटते वक्त जब उसके किसी उस पदार्थ के ठोस अवस्था के वाष्पदाब के बराबर होता है तो वह जमने लगता है। जिस ताप पर वह पदार्थ जमता है वह ताप उसका हिमांक कहा जाता है। यहाँ पे एक ग्राफ हमें देखना है जिसमें ए व बी विलायक व विलयन को व्यक्त कर रहे हैं। सी जो है ठोस अवस्था में वाष्पदाब को प्रदर्शित कर रहा है, उस पदार्थ के ठोस अवस्था के वाष्पदाब को प्रदर्शित कर रहा है। ये जो है विलायक का वाष्पदाब है, ये विलयन का वाष्पदाब है। तो ये अवस्था में इसमें ए बी विलायक विलयन के वाष्पदाब वक्र है तथा सी जो है ठोस विलायक का वाष्पदाब वक्र। बी हमेशा ए के नीचे रहता है क्योंकि इसका वाष्पदाब कम होता है तो हिमांक जो है इसका कम रहेगा यहाँ पे। तो विलायक व विलयन के वाष्पदाब क्रमशः T0, विलायक और विलयन का वाष्पदाब जो है ताप T0 व T पर, मतलब T0 ये ताप है, इधर वाष्पदाब दिखा रहे हो, तो इन दोनों का वाष्पदाब जो है विलायक व विलयन का हिमांक ताप T0 व T पर, ये विलायक T0 पे और विलयन T पर ठोस अवस्था के वाष्पदाब, ठोस अवस्था या ठोस पदार्थ के वाष्पदाब के बराबर होता है। तो यहाँ पे यह पदार्थ जमने लगता है।
<clears throat> जब जमने लगता है तो वह ताप T0 और T विलायक का और विलयन का वाष्प दाब, विलायक व विलयन का हिमांक होता है। और विलायक व विलयन के हिमांक का अंतर ही कहा जाता है हिमांक का अवनमन। इसमें देखिए ये ग्राफ है, ग्राफ में आपका ताप इधर दिखाया गया है, ये वाष्प ताप दिखाया गया। जो ही टेम्परेचर को कम करेंगे, ऊपर से नीचे लाओगे, टेम्परेचर कम किया जाता है तो उस अवस्था में वाष्प ताप घटता है। और ठोस अवस्था जो ही विलयन और विलायक का वाष्प दाब ठोस के उस पदार्थ के ठोस अवस्था के वाष्प दाब के बराबर होने लगता है तो वह जमने लगता है। तो वह ताप जो है जमने का यहाँ पे ये आपका T0 और T है, विलायक का T0 और विलयन का T है। तो इस ताप पर जो विलायक और विलयन है वो जमने लगते हैं, तो जम रहे हैं तो वह उसका हिमांक कहा जाएगा। और विलायक व विलयन के हिमांक का जो अंतर होगा उसी को हम लोग कहेंगे, क्या कहेंगे, हिमांक का अवनमन। हिमांक अवनमन व अणुभार में संबंध है। m बराबर 1000 गुणे KF into small W होता है बटे delta TF into capital W। M बराबर पदार्थ का अणुभार, KF बराबर विलायक का मोलल अवनमन स्थिरांक, स्मॉल डब्ल्यू बराबर विलेय का भार और कैपिटल डब्ल्यू बराबर विलायक का भार। डेल्टा TF जो होता है हिमांक का अवनमन होता है, हिमांक का अवनमन होता है। और मोलल अवनमन स्थिरांक है, तो मोलल अवनमन स्थिरांक क्या होता है, इसे 1 किलोग्राम विलायक में किसी अवाष्पशील वैद्युत अपघट्य का 1 मोल घोलने पर हिमांक अवनमन, जो हिमांक अवनमन होगा वह विलायक का मोलल अवनमन स्थिरांक कहलाता है। क्या कहलाएगा, मोलल अवनमन स्थिरांक जो है ये कहलाता है, मतलब ये है KF। और प्रत्येक विलायक का एक निश्चित व स्थिर मोलल अवनमन स्थिरांक KF होता है। ग्राम अणु अवनमन 100 ग्राम विलायक में एक किसी अवाष्पशील वैद्युत अनअपघट्य पदार्थ का 1 मोल घोलने पर हिमांक का अवनमन विलायक का ग्राम अणु अवनमन स्थिरांक कहलाता है। मतलब कि मोलल अवनमन स्थिरांक क्या है, मोलल अवनमन स्थिरांक और इसमें बस इतने का ही अंतर होता है। परिभाषा में मोलल अवनमन स्थिरांक 1 किलोग्राम विलायक है और ग्राम अणु अवनमन स्थिरांक में 100 ग्राम है। मतलब इसमें 1 किलोग्राम विलायक में 1 मोल वैद्युत अपघट्य पदार्थ को घोला जाता है और घोलने के बाद घुलने के बाद जो वाष्प दाब अवनमन होता है विलायक का मोलल अवनमन स्थिरांक कहा जाता है। और इसमें क्या है, 100 ग्राम विलायक में किसी अवाष्पशील वैद्युत अनापघट्य का 1 मोल घोला जाता है तो जो वाष्प दाब अवनमन होता है, जो हिमांक का अवनमन होता है, जो हिमांक का अवनमन होता है, वाष्प दाब अवनमन नहीं, हिमांक का अवनमन होता है, उसे विलायक का मोलल अवनमन स्थिरांक कहा जाएगा। मतलब इसमें हिमांक का अवनमन होगा। 1 किलोग्राम विलायक में विद्युत अपघट्य पदार्थ का 1 मोल घोलने पर उसके हिमांक में जो अवनमन होता है उसे विलायक का मोलल अवनमन स्थिरांक कहा जाता है। अगर 100 ग्राम विलायक है तो 100 ग्राम विलायक में किसी वैद्युत अनापघट्य पदार्थ का 1 मोल घोलने पर जो हिमांक का अवनमन होता है उसे विलायक का ग्राम अणुक अवनमन स्थिरांक कहते हैं। ठीक।